गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम Prem ki biradari इस निबंध के बारे में देखेंगे। ये व्यंग्य निबंध है और हरिशंकर परसाई द्वारा रचित इस निबंध के माध्यम से उन्होंने हमारे सामने एक लड़का और लड़की घर छोड़कर भाग जाते हैं और किस प्रकार एक मनुष्य आकर उनसे कहता है, लेकिन वो उनसे सवाल क्या करते हैं कि वो दोनों भाग कर गए तो क्या हुआ। फिर वो मनुष्य कहता है कि उन दोनों ने शादी कर ली है और वो अलग-अलग जाति के हैं। तो वो बोलते हैं कि वो मनुष्य जाति के तो है ना। और इस प्रकार से इस निबंध में उन्होंने एक व्यंग्य किया है, उसे हम देखने जाएंगे। ओके, और इस प्रकार आज हम इस निबंध के बारे में चर्चा करते देखिए। Prem ki biradari, उनका सब कुछ पवित्र है। जाति में बाजे बजाकर शादी हुई थी। पत्नी ने सात ज-, जन्मों से किसी दूसरे पुरुष को नहीं देखा। इतनी प्र-, पतिव्रता स्त्री थी। देखिए, उन्होंने अपने लड़के लड़की की शादी सदा मंडप में की। लड़की के लिए दहेज दिया और लड़के के लिए लिया। एक लड़की खुद पसंद की और लड़की की पत्नी बना दिया। और इस प्रकार से यहाँ पर एक लड़की ने खुद पसंद की और लड़की की पत्नी बना दिया उन्होंने। सब कुछ उनका पवित्र है, प्रॉपर्टी है, फुर्सत में रहते हैं, दूसरों की कलंक चर्चा में समय काटते हैं। जो समय फिर भी बच जाता है उसमें मूछ के सफ़ेद बाल उखाड़ते हैं और बर्तन बेचने वाले की राह देखते हैं। पवित्रता का मोह दूसरों की अपवित्रता के गंदे पानी से धुलने पर ही उजला होता है। वे हमेशा दूसरों की अपवित्रता का पानी लोटे में ही लिए रहते हैं। मिलते ही पवित्रता का मोह धोकर उसे उजला कर लेते हैं। वे पिछले दिनों दो लड़कियों के भागने, तीन स्त्रियों के गर्भपात, चार की गैर बिरादरी में शादी और दो पतिव्रताओं के प्रणय प्रसंग बता चुके हैं। और इस प्रकार ये निबंधकार एक व्यक्ति के बारे में बताते देखिए, ऐसे वो व्यक्ति है। अभी उस दिन दांत खोजते आए। भोजन के बाद कलंक चर्चा का चूर्ण फांकना जरूरी होता है, हाजमा अच्छा होता है। उन्होंने चूर्ण फांकना शुरू कर दिया। आपने सुना अमुक साहब की लड़की अमुक लड़के के साथ भाग गई और दोनों ने इलाहाबाद में शादी कर ली। और ये लेखक से आकर इस प्रकार की बातें कहते हैं, क्योंकि उनको लोगों की बातें बताने का एक बहुत शौक रहता है देखिए, और दूसरों की जो कलंक चर्चा में ये बहुत हिस्सा लेते हैं, ऐसे ही मनुष्य देखिए। कैसा बुरा जमाना आ गया है। मैं जानता हूँ कि वे बुरा जमाना आने से दुखी नहीं, सुखी है, क्योंकि वो भाग कर गए कर कर ये बहुत सुखी है, लेकिन लेखक के सामने इस प्रकार का ढिंडोरा पीट रहे हैं कि कैसा बुरा जमाना आ गया है और दुखी नहीं, वो सुखी होते हैं, ऐसे लेखक बताते हैं। देखिए, जितना बुरा जमाना आएगा वे उतने ही सुखी होंगे। तब ये तभी वे यह महसूस करके और कहकर गर्व अनुभव करेंगे कि इतने बुरे ज़माने में भी हम अच्छे के अच्छे हैं। कुछ लोग बड़े चतुर होते हैं, वे सामूहिक पतन में से निजी गौरव का मुद्दा निकाल लेते हैं और अपने पतन को समूह का पतन कहकर बरी हो जाते हैं। देखिए, एक एक लोग कैसे होते हैं देखिए, बहुत चतुर चालाक होते हैं और वो समूह समूह में आदि ये कर कर खुद ही ये करते हैं और उन सबके नाम वहाँ पे बोलते हैं। देखिए, मैंने अपनी दुष्ट आदत के मुताबिक कहा, इसमें परेशान होने की क्या बात है। अपने देश में अच्छी शादियाँ लड़की भागकर ही हुई है। कृष्ण ने रुक्मिणी का हरण किया था, अर्जुन ने कृष्ण की बहन सुभद्रा का किया था। इसमें कृष्ण की रजामंदी थी। भाई अगर कोऑपरेट करे तो लड़की भगाने में आसानी होती है। भाई कोऑपरेट करता है, कोऑपरेट करे तो लड़की भगाने में आसानी हो जाती है। देखिए, ये बातें उस मनुष्य से लेखक कहते हैं। अरे हमारे देश में कौन सी ऐसी नई बात है कि भाग कर शादी हो गई। शादियाँ तो लड़की भाग भगा कर ही हुई है। कृष्ण का उदाहरण देते, अर्जुन का देते हैं। वो स्वयं वहाँ पर भाई ने रजामंदी दी थी, भाई का हाथ था। वे नहीं जानते थे कि मैं पुराण उनके मुंह पर मारूंगा। संभल कर बोले, भगवान कृष्ण की बात अलग है। मैंने कहा, हाँ अलग तो है, साधारण आदमी ऐसा जब करता है करे तो यह काम अनैतिक हो जाता है क्या? अरे वो भगवान की बात थी, फिर साधारण आदमी ऐसा काम करे तो क्या हाँ अनैतिक हो गई क्या? नैतिक अनैतिक इसके खिलाफ है क्या? जिस लड़की की आप चर्चा कर रहे हैं वह अपनी मर्जी से घर से निकल गई और मर्जी से शादी कर ली, इसमें क्या हो गया? और हरिशंकर परसाई जी उस मनुष्य को बोलते हैं, अरे जिस लड़की ने भागकर शादी की है वो मर्जी से गई है, मर्जी से उसने अपना घर छोड़ा है। वे कहने लगे, आप हमेशा उल्टी बातें करते हैं। रीति नीति परंपरा विश्वास क्या कुछ नहीं है। आप जानते हैं लड़का लड़की अलग जाति के हैं। फिर वो मनुष्य बोलता है, अरे लड़का लड़की अलग जाति के हैं, आपको कोई ये नहीं होता है क्या? आप ऐसे कह रहे हो। रीति नीति हमारी परंपरा विश्वास क्या कुछ नहीं है क्या? ये कहने के लिए है सिर्फ। मैंने पूछा, मनुष्य जाति के तो है ना? लेखक बोलते हैं, मैंने पूछा उस आदमी से, अरे वो मनुष्य जाति के तो है ना? वे बोले, हाँ, मनुष्य होने में क्या शक है। मैंने कहा, तो कम से कम मनुष्य जाति में तो शादी हुई, अपने यहाँ तो मनुष्य जाति के बाहर भी महान पुरुषों ने शादी की है, जैसे भीम ने हिडिंबा से। और ये पूरा का पूरा महाभारत हरिशंकर परसाई जी उनके सामने रखते हैं। देखिए, हिडिंबा भीम की पत्नी का नाम उधर देते हैं। देखिए, ये घटनाएं बढ़ती जा रही है। क्या कारण है कि लड़के लड़की लड़के लड़की को घर से भागकर शादी करनी पड़ती है? चौबीस पच्चीस साल के लड़के लड़की को भारत की सरकार बनाने का अधिकार तो मिल चुका है, पर अपने जीवन साथी बनाने का अधिकार नहीं मिला। ये कितनी दुख की बात है कि चौबीस पच्चीस साल की उम्र के लड़के लड़की को भारत की सरकार बनाने का अधिकार दिया जा दिया गया है, मिल गया है, मिल चुका है, लेकिन उसको अपना जीवन साथी बनाने का अधिकार नहीं। क्यों नहीं अधिकार उसको? वो अपने मन के मुताबिक अपना जीवन साथी चुन सकती है। ये घटनाएं बढ़ती जा रही है और इस प्रकार से वो कहते हैं, देखिए, घटनाएं मैं रोज़ सुनता हूँ। दो तरह की चिट्ठियाँ पेटेंट हो गई है। उनके मज मजन मजमून ये है, जिन्हें भागकर शादी करना है वे और जिन्हें नहीं करना वे भी इनका उपयोग कर सकते हैं। चिट्ठी नंबर वन, पूज्य पिताजी, मैंने यहाँ रमेश से वैदिक रीति के अनुसार शादी कर ली है। हम अच्छे हैं, आप चिंता मत करिए। आशा है आप और अम्मा मुझे माफ़ कर देंगे। आपकी बेटी सुनीता। चिट्ठी नंबर दो इस प्रकार है, प्रिय रमेश, मैं अपने माता पिता की इच्छा के विरुद्ध नहीं जा सकती। तुम मुझे माफ़ कर देना। तुम ज़रूर शादी कर लेना और सुखी रहना। तुम दुखी रहोगे तो मुझे जीवन में सुख नहीं मिलेगा। हृदय से तो तो मैं तुम्हारी हूँ। चार पाँच साल बाद आओगे तो पप्पू से कहूँगी, बेटा मामा जी को नमस्ते करो। तुम्हारी विनीता। और इस प्रकार से ये दो चिट्ठियाँ हैं। एक बेटी अपने पिता को लिखती है कि मुझे माफ़ करो अम्मा, और आप मुझे माफ़ कर देंगे क्योंकि मैंने क्या की है, रीति के अनुसार शादी कर ली है। और दूसरी चिट्ठी में रमेश को क्या कहती है, देखिए विनीता, कि प्रिय रमेश, मैं अपने माता पिता की इच्छा को नहीं तोड़ सकती और आपसे शादी नहीं कर सकती। आप किसी और लड़के के साथ शादी करना और सुखी रहना। चार पाँच साल बाद आप जब आओगे तो पप्पू से कहूँगी, बेटा तुम्हारे मामा जी को नमस्ते करो। और इस प्रकार का ये व्यंग्य जो है प्रस्तुत इस निबंध के माध्यम से उन्होंने किया है। Prem ki Biradari, इसे हम देख रहे हैं अगले क्लास में और इसको देखेंगे कल के क्लास में। यदि आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो पूछना है और नोट्स आपको यहाँ के लिखने में आपको शुरुआत कैसे करनी है वो बताऊंगा और अनुवाद को आदि लेकर और इन सभी निबंध कहानी को आदि अच्छे से ये करना है। धन्यवाद।